नमश्कार आप देख रहे हैं गाउं की दुनिया और आपकी साथ हुमे जय तिमश्रा इस बुलिटन में हम आपको दिखाएंगे गाउं और कस्पो की हर वो छूटी बड़ी खबर जिसका सरुकार है आपसे तो आईए शुरू करते हैं गाउं की दुनिया का आश्का सरुबर श्रम अंत्री टिकराम जूली ने अलवर जिले में विभेन कारिक्रमों में हिस्सा लिया जौरान उन्होंने अपने कारेले पर जन सुनवाई भी की इस कारिक्रम के बाद श्रम अंत्री टिकराम जूली ने राजकी उचमाद में क्विध्याले कलसाड़ा में वाटर कूलर का उत्खाटन किया साथ ही जौरान बड़ी संख्या में ग्रामी नुपसित रहे इसके बाद श्रमंत्री टिकराम जूली ने कल साड़ा में आईजुत फ्रिकेट अप्रतियोंगिता का उत्धाटन किया इस वरान जूली का कहना था कि करुणा जो ऐसे बिमारी में भी युवावर्ग खेलों की बच़ए से इसकी चपेट में नहीं आया आज के दौर में खेलों का अधिक महत्व है इसलिए सब ही युवावर्ग को खेलने में हिस्सा लेना चाहिए देखे मैं युवावर्ग को पहले दो बढ़ाई हो और सुबकामना है देता हूँ कि आज कभी युवा भी लगातार खेलों के अंदर इंट्रेस्ट रख रहा है और जैसे कोरोना की जो महमारी आई इसके अंदर आपने देखा होगा कोई भी खिलाडी कोरोना से उसका कोई नुक्षान नहीं हुआ पहले बाद दो कोरोना ही नहीं हुआ और कोरोना हो गया तो भी कोई नुक्षान नहीं हुआ अभी वभाग मानवा अदिकारों को ध्यान में रखते हुए अपने अपने कारियों का निर्वहन करेंगे खृषी कानूलों के विरोध में दो अप्रेल को सेयुक्त किसान मूर्चा की और सी बानसूर में किसान महापनचायत का आयोजन किया जाएकर जिसकी तैयारियों को लेकर समाजवादी पार्ठी प्रदेश अध्यक शुमुकेश यादव सहित कारिकरताओं ने सभास्थल का जाय सरिया किसान महापनचायत को किसान नीता राकेश्टे कैथ, युगेंद्र यादव, राजराम मील, अमराराम सहित कई किसान नीताओं निसम्भुदित करेंगी का जो प्लान है वो बनाया साथी महापलचाइद को लेकर सफल बनाने के लिए स्थानी कारे करताओं की बैठक लिए जिसमें जिम्मदारियां भी सौपी गई राजधानी के चाक्सु में शूरीतला माता का प्रदिवर्श राजित होने वाला लखी मेला इस साल नहीं होगा उबजला मजिस्ट्रेट और स्टीअब राजेश मीरा ने कादेश रारिकर मेला स्थागित करने की सूचना दी है कानादिकारी बलवीर सिंग कस्वा ने बता कि मेले में किसी भी प्रकार की व्यवसाइक और सामाजिक गतिविधियां जैसे दुकाने जूला सरकस धर्मशालाओं में सामाजिक बैठने के लिए सभी कारेकर मुग पर रोक रहेगी ये हर साल लाखों लोगों की तादाद में श्रधालू दर्शन करने पहुँचते हैं ऐसा धर्मिक स्थल है अब खबर सीकर के दातरामगर से जहां खाटू शाम जी में पिशले एक सबताहस से लगातार कोरूना के मामली सामने आ रहे हैं इसी करम में ब्लॉक सीमेचो डॉक्र सुनेल धायल ने इवन टीवी के माध्यम से आम जनता से अपील की कि सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए अपने घर से बाहर निकलते समय मास्क पहन कर ही निकले और भीडभार वाले शित्र में जाने से बचे इसे के साथ सोशल डिस्टेंसिंग की पूर्ण तया पालना करें अब खबर पाली के तखतगर से जहां सामुदाइक स्वासुकेंद्र में कोरोना वाक्सीन का तीसरा फेज शुरू हुआ जिसमें 45 साल से पारवाले लोगों को टिका करन में उत्सहा देखने को मिला जिकित्सा प्रभारी जॉक्टर अमित कुमार ने बताए कि सामुदाइक स्वासुकेंद्र में कोरोना वाक्सीन का तीसरा चुरंड शुरू हुआ है जिसमें 20 लोगों को कोरोना वाक्सीन के टीके लगाए गए प्रुदेश में कोरोना संक्रमंट की दूसरी लहर को देखते हुए सरकार ने सक्त कदम उठाने का फैसला लिया तो महीं पाली की सुमेरपोर में भी मुखि मंतरी हैलोत के णिरदैश पर नगर पालीका प्रश्यासन आक्शन मूर में है पालिका अधिशास्य अधिकारी ने बता कि राजुसरकार के निर्दैश पर पोलिस प्रश्यासन और अगर पालिका की ओर से सयुक्त कारवाई की जाएके इस और आज 14 अप्रेल तक सगना निरिक्षन किया जाएगा साथ ही नियमों का उलंगन करने वालों की खिलाफ भी कारवाई की जाएके भीलवाडा जिले के आसिंद थानक शेत्रों में धाई साल पूर्व किशोरी से दुशकर्म कर हत्या करने के मामले में फॉक्सो कोट संख्यादों ने आरोपी को आजीवन कारवास की सजा सुनाए इसे के साथ कोट ने आरोपी पर 50,000 रुपाय का जुर्माना भी लगाया विशिष्टे लोग अभी उजक शुति शर्मा ने कहा कि आरोपी ने दुशकर्म करने के बाद किशोरी का गला घुट कर हत्या की जिस पर पुलिस ने आरोपी नारायन और फिर राम नारायन गूजर को ग्रफतार किया इसके बाद कोट ने आरोपी को दोशी मानते हुए आजीवन कारवास की सजा सुनाई है साथ ही कोट ने दोशी पर 50,000 रुपाय का जुर्माना भी लगाया जिसमें पीडिता मृत्यका अपने केट से चापना भी लगाया जालायने गई थी तो वापस रहा नहीं नोटी उसकारण से उसको पिता को शब हुआ और उन्हाना पिता ने अपने पुत्री की तलाश रहना प्रारम किया जिसमें थाना आसीन अधिकारी ने अनुसंदान प्रारम करके आरोपत्र प्राक्षो संक्यर टू में पेश किया जिसमें आज नहाले ने मृत्यका के पिता अभी उत नारायनाल गूजर निवासी जाला आसीन को आज इवन कारावास तथा जिन्जनु में दो बदमाशों के ववाद ने जंग जैसा महाल बना दिया घटाना कला निवासी शराब ठेकिदार जैवीर और राजपुरा गाउं के रहने बारे इलाखे इश उर्फ हनी के बीश ये ववाद हुआ दरसल शराब ठेकिदार जैवीर ने दोस्त के जन दिन पर राकेश को शराब देने से इंकार कर दिया इस पर वो जबरदस्ती शराब लेकिया जब इस बात को लेकर जैवीर ने राकेश के पता को शकायत की तो उन्होंने भी ठीक से जवाब नहीं दिया उसके बाद जैवीर के लोगों ने राकेश के पता के गाड़ी में तोड़ फूर कर दी मामला थाने तक तो पहुँचा लेकिन फिर आपसी समझाईश से रफादफा हो गया तो वहीं अभधर जपनी को लेकर दोनों के बीश एक बार फिर विवाद शुरू हुआ उसके बाद राकेश ने जैवीर की निजी बस को हिरवा के पास रुकवाया और तोड़ फूर कर दी साथी बस में एठी सवारियों ने खिड़की से कूट कर अपनी जान बचाई इसके बाद कुछ देर बाद वो भी घर पहुचा लेकिन उसे घर पर वो नहीं मिला उसके घर के बाहर खड़ी तीन गाड़ियों के साथ तोड़ फोर की और रिवॉलवर दिखा कर परिवार की लोगों को जराया इन दोनों घटनाओं के विडियों भी वारल हुए तो महीं चुड़ावा धाने में जैवीर ने हनी और उसके साथियों के खिलाफ रिपोर्ट दी है अलाकि पुलिस अभी इस मामले में कुछ भी कहने से बच रही है धौलपुर जिले में बरजरी माफियाओं का खौफ थमने का नाम नहीं ले रहा बरजरी माफियाओं की दादागिरी के सामने जिले के पुलिस भी बौनी साबित हो रही है बजरी माफिया कहीं भी और कभी भी वार्दातों को अंजाम देकर बेखौफ फरार हो जाते है आमजर में विश्वास और अपराधियों में भै पैदा करने वाला पुलिस महकमा बजरी माफिया के सामने नाकाम साबित हो रहा है गुरवार कॉल सुभा चार बजे बजरी माफियाओं ने ट्रक्टर चॉली एने 623 पर कैथरी आर एसी चेक पोस्ट के सामने हो कर निकाल रहे थे चेक पोस्ट पर वैरियर लगा देख बजरी माफियाओं ने ड्यूटी पर तैनात आर एसी के जवान पर अवैद हतियार से फारिंग के जिसमें आर एसी के जवान के पैर में गोली लगने से वुखार हो गया उसके बाद माफिया बेख़ॉफ यूपी के और निकल गए घटना की सूचना पाकर सेपा उथाना पुलिस QRT और कोब्रा पुलिस मौके पर पहुँची लेकिन एक भी माफिया पुलिस के हत्ते नहीं चढ़ा फिलहाल घायल जवान को जिला चिकेट साले में भठती कराए क्या है? अब खबर अलवर के बांसूर से है जहां नाराइनपूर रूड पर मोती वाली प्याओ के पास दर्दनाक सड़क हारसा हुआ जिसमें टैंकर और बाइक की भडनत में बाइक सवार एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई और दूसरा गंभी रूप से घायल हो गया सूशना पर पुलिस मौके पर पहुँची और शव का पोस्ट मौतम करा परिजनों को सौब दिया साथ ही मामली की जाश में जुट गई है अब खबर ढूंगरपूर के सदर थानक शित्र से जहां घुगरा गाउं में पेड़ पर युवक का शव लटका मिलने से संसनी फैल गई पुलिस के अनुसार घुगरा गाउं नुवासी दीपक डोडिया रात को खाना खा कर सुया था तो महीं सुभा जो परिजन उठे तो देखा कि घर के बाहर दीपक का शव पेड़ से लटका हुआ था इधर घटना की सोचना पागर पुलिस ने पोस्ट मौटम के बाद शव परिजनों को सौप दिया फिलहाल पुलिस आत्म हत्या की वजह का पता लगाने में चुटी है नागौर जिली के खिफसर उखड में एक भीशन हाथसे की खबर जिसमें प्रीमनगर सडक मार्क पर टैंकर और ट्रक के बीच जबरदस्त भणन्त हो गई हाथसे में ट्रक सवार की मौके पर ही दरदनाक मौत हो गई पुलिस ने बतार कि घटना के बाद टैंकर चालक मौके पर टैंकर शूड कर फरार हो गया घटना के वक्ट ट्रक नागौर से जूद पूर प्यास लेकर जा रहा था तो वहीं पुलिस ने शब का पोस मौटम कर परिजनों को सौफ दिया और पूरे मामली की जुआच में जुट गई है जा गया जहां डॉक्टर्स ने उससे मृत घोशित कर दिया अब खबर हनुवानगड के नोहर से जहां जुनानिया गाव में एक भीशन सडक हाथसा हो गया जुसमें तेज रप्तारकार ने 26 भीडो सहे तिक व्यक्ति को कुचल दिया दुर घटना में एक शक्स की मौत हो गई तो महीं भीडों के एक शत विशत शव भी सडक पर बिखर गए आजसे में दो बाएक सवार समीत चार व्यक्ति भी घायल हुए जोने हर्याना के सिरसा रैपर के आगया सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची और घटना स्थल का मुआना किया जानकारे के मताबिक कारचालक शराब के नशे में था पुलिस ने कार से शराब भी बरामत की घटना के बाद कार्चालक मौके से फरार हो गया पुलस ने मृत्तक युवक का पोस्ट मौटम कर शव परेजिनों को सौफ दिया साथ ही मामले की ज्राँच परताल में जुट गई है दूंगरपुर जिले के रामसागरा थानक्षेत्र के धमलात वला गाव में फुलस के नुसार गेहूं कि फसल निकालते समय यूवक का हाथ थ्रेसर में आ गया जिसके बाद उसका सर भी उसकी चपेट में आ गया जोसे उसके दरधनाक मौट हो गई सूचना पर पुलिस मौके पर पहुचिया रश्रव का पूस मौटम करा कर रश्रव परेजिनों के सुपुर्थ किया फिलहाल पुलिस मामली की जांच में जुट गई है डुंगरपुर में पुलिस के स्पेशल टीम ने शराब तसकरों के खिलाफ अभियान चला है इसे के तहट स्पेशल टीम ने विचिवारा थानक्षेत्र में बाइक पर शराब तसकरी करते हुए को युवक को गरफतार किया साथ ही उससे 6 काटन शराब भी जब्त की है सौरान पुलिस ने आपकारी अधिनियम के तहट मामला दर्सकर आरूपी से पूश्टाच प्रारहम बकर दी जुंगरपुर के आसेला गाओ में जानलेवा हमले में घाल हुए युवक की मौत हो गई घटना के बाद पुलिस ने शरब का पोस्माटम कराकर परिशनों को सौप दिया इसी के साथ हत्या का मामला दर्सकर आरूपी की तलाश प्रारहम बकर दी पुलिस के नुसार घटना के दिन व्रतक दुकान पर कुछ सामान लेने गया था इसी दोरान गाओं की ही एक व्यक्ति ने उस पर रजवान लेवा हमला किया था अब खबर अजमेर के सावर्थाना से यहां पर मालियों के नए गाओ में हुई महिला की हत्या के मामले में पुलिस ने बड़ी कारवाई की है पुलिस ने मामले का खुलासा करते हुए मृतका के प्रेमी को गरफतार किया आरूपी ने अवैद समंदो के शलते जहरीला पदार्थ खिलाने के बाद गला दबा कर महिला की हत्या की फिलहाल पुलिस आरूपी से पूश्टाश में चुटी है राज़ाने के हर्माणा के राजवास कस्वे में विदुत्व भाग की लापरवाही सामने आई जिसमें एक निजरी स्कूल के बाहर लगे च्रांस्वामर में अचानक आग लगने से हड़कम पमच गया घटना की सोचना स्थानी लोगों ने विदुत्व भाग को दी जिसके बाद विभाग ने बिजली सप्लाई तो बन कर दी लेकिन कोई भी अधिकारी कर्मचारी मौके पर नहीं पहुचा जबकि इसे रास्ते से होकर कई लोगों का आवागमन जारी था जुससे स्थानी लोगों में आकरोश्व्याप्त है टॉक के देवली बस्टैंड पर अग्यात वजहे के चलते तीन दुकानों में भीशनाग लग गई इसाग से लाखो रुपाय का माल जल कर खाक हो गया तो वहें भीशनाग को देखकर बस्टैंड पर हर कंप मच गया आजसे के सूचना पाकर पुलिस प्रिशासन और दमकल की गाड़िया मौके पर पहुँची जहां कड़ी मशक्कत के बाद इसाग पर नियंत्रण किया गया भारत पेट्रोलियम के और से कोटा से जूबनेर तक पाइपलाइन बिच्छाए गई है इस पाइपलाइन पर आपता कालीन आपदा प्रभंदन के अभ्यास के लिए गेंडोली खुर्द गाउफ में मौक्ट्रिल की गई इस औरान प्रिशासन की और से बीपी सेल की और से तेल के रसाब को रूखने गायल कर्मियों को बचाने और आग पंडियंत्रन पाने का अभ्यास किया किया भारत पैचूलियम के क्षेत्री प्रभंदक श्रीकृष्ण कुमार ने बता कि स्मौक्ट्रिल का उदेश यह ग्रामिनों को आपात कालीन प्रतिक्रिया और आपदा प्रभंदन के इंतल्जामों से अवगत करवाना है अब खबर भीलवाडा के शापुरा से जहां उस्वाल समाज की और सिफागुट सब का आयुचिन किया गया स्वरान सामोहिक भजन, मृत्य और ज्ञाक्यों की कई कारिक्रम आयुचित हुए तो वही कारिक्रम में उस्वाल ज्ञान समाज की संरक्षक सुशीला महता, मंद्री, मदुजांगी, कोशाध्यक्ष, भिलाशा, सिंग्वे, समेथ कई लोग पुर्णी शिर्कत की इस मौके पर साहवोई कार्टी की बार पुसाद वित्वन भी किया गया चुले गाओं के दुनिया के आज के सफर में फिलहाल के लिए बस इतना ही, देश और दुनिया के तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप देखते रहें एवन टीवी, नमस्कार